राजत के वर्तमान पर बात करने से पूर्वे इसके पुराने यतिहास को जानना जरूरी है बात करीब 27 वर्ष पुरानी है पूरे देश में चारा घुटाले की चर्चा जोर पगड रही थी लालो प्रिशाद तब बिहार के मुख्यमंत्री थी उन पर दवाब था कि वे बिह के लिए तयार नहीं था नतीजा 5 जुलाई को लालो प्रशाद ने नई पार्टी राष्टी जंतादल का गठन कर लिया 25 जुलाई उनीस सो सल्तौनवे को अन्हों ने एक और दाव चला और अपनी पत्नी रावरी देवी को बिहार का मुख्यमंत्री बना दिया रावरी दे में लोकसभा की चुनाब होए मार्च नीस सो अठावे के राष्टी जुनावों में राजरत ने बिहार में 17 लोकसभा सीटे जीती वोट हासल करने के मामले में भी राजरत का प्रदशन सांदा रहा और उसे 26.6 प्रतीशत वोट प्राप होए हालकि साल भर बाद ही फिर से चुनाव की नौबत आपड़ी अक्टूबर 1999 के चुनावों में राजरत ने कॉंग्रस के साथ गडवंदन में चुनाव लड़ा इस बार लालू प्रशाद यादव की पार्टी राजरत को बिहार में जोरदार जटका लगा राजरत सर्फ साथ लोकसभा सिर्ट ज्रीट सक यहां तक कि लालू यादव भी चुनाव हार गए हाला कि वोट प्रतीशत को देखते तो राजरत की खाते में 28 दस्म लव 29 प्रतीशत वोट आई यानि वोट प्रतीशत बढ़ने के बाद भी सीटों का बड़ा नुकसान राजरत को हुआ लेकिन राजरत ने खराब प्रद प्रतीशील गटवंदन वाली सरकार में लालो यादव रेल मंत्री भी बनने में सफल रहें 2004 में चुनाव में राजरत का वोट प्रतीशत तीस दसमलव 67 था राजरत का सरवाधिक वोट प्रतीशत था पांस साल बाद 2009 क्याम चुनाव में सिट साजा करन ना बनने की वज़ नया गटवंदन मना लिया लेकिन चौथा मोचा वाले इस गटवंदन में राजरत का प्रदfa प्रदिशन काफी खराब रहा राज़त को बिहार में सर्फ चार्ज सीटयी ही मिली वोट प्रतीशत भी तकरीवन पांच प्रतीशत कम हो गया 2009 में राजरत का बोट प्रतीशत तरी 25.86 प्रतीशत था, 2014 की लोगसभा चुनाफ में राज़त एक बार फिर युनाइटेट प्रोक्रेसिव एलाइंस में आगया और कॉंग्रिस से साथ मिलकर चुनाफ लड़ा, बिहार की 40 लोगसभा सीटों में राज़त 27 कॉंग्रिस 12 राकामपा ने एक सिट पर मिलकर चु सीटे ही जीत पाया, इस बार भी वोट प्रतीशत 5 प्रतीशत कम हो गया, अपनी गठन से लेकर 2019 की लोगसभा चुनाफ की दौरान राज़त का प्रदशन सबसे खराब रहा, 2019 के चुनाफ में राज़त सुनने पर वोल्ट हो गया, वोट प्रतीशत भी घटकर 15 दसमलब 36 हो सीट पटवारे पर हाला की पेंच है, लेकिन राज़त 28 सीटों पर चुनाफ नड़ने की तयारी में है, राज़त के लिए चुनौती है, बिहार में भाजपा और जदियों के किले को ध्वस्त करना, राज़त गडवन्दन का पिछला प्रदशन बताता है, कि राज़त के ल आसान नहीं होने वाली क्योंकि लालु प्रिशाद उम्र के उस पड़ाव पर है, जहां वो बहुत कुछ कर सकने की स्तिथी में नहीं, लेकिन उनके उत्रादिकारी बिहार के नेता पर्तिपक्ष तेजस्वियाद प्लोक सबचुनाफ में बड़ी लकीर खीशने को लेकर प पाटी लगतार ये बताने की कोशिश में है कि उनकी प्रात्मी की युवाओं के लिए रोजकार नौकरी के साथ ही लोकों की कमाई, दवाई और पढ़ाई से चायजर से मसले हैं